देश के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर में भी आब लोगों को साफ हवा नसीब नहीं हो रही स्वच्छ वायू सर्वेक्षन के साल की रिपोर्ट में इंदौर शहर पहले पायदान से लुड़क कर पाँचवे पायदान पर आप पहुंचा है टौप 10 शहरों में जबलपुर और भोपाल भी शामिल है इसी पर एखास रिपोर्ट देखिए इंदौर की हवा हुई खराब स्वच्छ वायू सर्वेक्षन की रिपोर्ट हुई जारी पहले स्थान से पाँचवे स्थान पर लुड़का शहर इंदौर वासियों को लगा बड़ा जटका देशबर में सबसे स्वच्छ शहर के नाम से पहचाने जाने वाले इंदौर में भी लोगों को साफ हवा नसीब नहीं हो रही स्वच्च वाईू सर्विक्षन की साल की रिपोर्ट में जबलपुर ने इंदौर को पीछे कर टौप टैन में दूसरा स्थान हासिल किया है जबकि पिछले साल के मुकाबले इंदौर पहले से पाँचवे पायदान पर आ गया है 2023 में इंदौर ने पहला स्थान हासिल किया था लेकिन इस साल वह साथवे स्थान पर खिसक क्या है ये परिणाम इंदौर वासियों के लिए एक चिंता का विशा है अब ऐसे में क्या पैरामीटर थे जिसमें इंदौर का परफॉर्मस अच्छा नहीं रहा उसके वारे में विस्तार न्यूज आपको बताएगा सेंटर पल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की रिपोर्ट में इंदौर जो पिछली बार नंबर वन था सीधा फिसल कर नंबर साथ पर आ गया है जो इंदौर वासियों के लिए बिल्कुल भी खुशी के बाद तो नहीं है मैं अभी इंदौर की एमोजी रोड पर हूँ और आप देख सकते हैं मेरे ठीक पीछे की जो पेड यहां पर हुआ करते थे उनको काट दिया गया है तो आपको क्या लगता है आपके हिसाब से क्या कारण रहे ऐसे कि इंदौर जो है इस बार इतना पिछड गया पीछे तो देखा आपने जगह जगह विकास के नाम पर पेड काट दिये गए जो एक बड़ी वज़ा है जिसकी वज़ह से इंदौर का पहला स्थान कैसे उसके हाथ से खिसक्या वहीं अब आपको एक और वज़ह भी बताते हैं तो मैं इस समय इंदौर के भवर पूँ अचा रहा है पर हो आप ठीक मेरे पीछे देख सकते हैं कि यहां पर पूरा इंदौर की जो वायू है वो खराब हो गई है इंदौर जो स्वच्टा के लिए नंबर वन रहा है वायू के लिए नंबर वन रहा है वो आज सीधा नंबर वन से नंबर साथ पर आ गया है ये एक बड़ा कारण था जगए जगए कंस्ट्रक्शन का काम किया जा रहा है ऐसे में धूल मिट्टी लोगों के लिए तो परिशानी बनी है लेकिन इंदौर शहर का खताब भी चीलने गई एक और तस्वीर आपको दिखाएंगे अभी मैं इंदौर के मदू मिलन चौरा है पर हूँ जैसा कि इंदौर इस बार वायू सर्वेक्षर में सीधा नमबर साथ पर आगया है जो पिछली बार नमबर वन पे था इसका एक में कारण ये भी है कि अवेर्नेस केमपेइन जिसे मैं कहूंगी जागरुकता लोगों में बहुत कम हो गई है पहले हम देखते थे कि रेड लाइट पर जो वाहन रुक जाते थे वो तुरंत अपने वाहन बंद कर लियते थे रेड लाइट देखते ही लेकिन वो आजकल देखने को कम मिल गया है रेड लाइट पर वाहन रुक कर भी चालू रहते हैं जिसकी वज़र से पल्यूशन बढ़ता है और उसी के कारणा इंगार नमबर साथ पर आगया सीधा जो पिछली बार नमबर वन पर था अब तो आप भी समझ गए होंगे कि पहले नमबर पर राज करने वाला शहर कैसे साथवे नमबर पर आगया है पहले के मताबिक लोगों में जागरुकता बहुत कम हो गई है रेड लाइट पर भी अधिकतर वाहन चालू रहते हैं जिसकी वजह से प्रदूशन होता है यही कारण है जिसकी वजह से वायू की गुडवत्ता खराब हो गई बहराल अब देखना होगा कि इस साल की रिपोर्ट के बाद अब शहर की हवा को साफ करने का काम किया जाएगा लेकिन अब ये तो 2025 की रिपोर्ट ही बताई की कि इंदौर शहर अपने इस काम में कितना सा फ़लो पाया है वस्ता नीउस के लिए इंदौर से मीनू ठाकुर की रिपोर्ट